Hello दोस्तों, स्वागत है आपका अपने channel Puzzlemania With Ankur में। SBI PO pre exam होने के बाद काफ़ी सारे स्टूडेंट्स के जो अटेम्प्ट देखने को मिले हैं वो 50 और 60 की रेंज में देखने को मिले हैं। काफ़ी सारे स्टूडेंट्स को लग रहा है कि थोड़े से अटेम्प्ट कम हुए हैं। दोस्तों, जिस हिसाब से पेपर का लेवल देखने को मिला है, कैलकुलेटिव और लेंथी, तो आप ही के अटेम्प्ट कम नहीं हुए हैं। बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं जिनके अटेम्प्ट कम हुए हैं। तीन दिन की सारी शिफ्ट का एग्ज़ाम होने के बाद मैंने एक पोल कंडक्ट कराया था जिसमें लगभग दस हज़ार स्टूडेंट्स ने पार्टिसिपेट किया था और जो अटेम्प्ट देखने को मिले हैं तो वो स्टूडेंट्स जिनके 55 से कम अटेम्प्ट हुए हैं वो हैं 28%, और वो स्टूडेंट जिनके 55 से 62 के बीच में अटेम्प्ट हुए हैं वो हैं 36%। और भी बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं जिनके अटेम्प्ट 55 से 65 के बीच में हुए हैं। तो एग्ज़ाम के लेवल का और इसका बिल्कुल इम्पैक्ट पड़ेगा S B I P O pre के कट ऑफ पर। और जो इस बार S B I P O pre की Expected Cut off की रेंज हमें जनरल की देखने को मिल सकती है वो है 56 से 60 के बीच में। तो जिनके 55 से 65 के बीच में अटेम्प्ट हुए हैं बिल्कुल अच्छे चांस रहेंगे आपके प्री एग्ज़ाम क्लियर होने के, क्योंकि काफ़ी सारे स्टूडेंट्स हैं जिनके 57, 55, 59 ऐसे अटेम्प्ट हुए हैं और काफ़ी सारे स्टूडेंट्स को लग रहा है कि प्री का रिजल्ट आ जाए उसके बाद मेंस की तैयारी करेंगे। दोस्तों, अगर आपका प्री का प्री क्लियर हो जाता है तो उसके बाद उतना समय नहीं रहेगा कि आप मेंस की तैयारी कर पाओ, क्योंकि 10 या 15 दिन में किसी भी मेंस की तैयारी नहीं होती है। तो अगर आपके 55 से 65 के बीच में आपके अटैम्प्ट हुए हैं, बिल्कुल आप मेंस की तैयारी में लग जाइए। बाकी आप कमेंट में ज़रूर बताएं कि किस दिन में और किस शिफ्ट में आपका एग्ज़ाम था, टोटल कितने आपके अटैम्प्ट हुए थे। और आप कमेंट में ये भी बताइए कि आपको क्या लग रहा है कि इस बार S B I P O pre की जो जनरल की कट ऑफ है वो कितनी देखने को मिल सकती है। बाकी मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए धन्यवाद।